बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। SPF special police force का ये क्लास नंबर वन है रिटन टेस्ट प्रिपरेशन का। तो इस वीडियो में हम बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ आपके साथ शेयर करेंगे जो कि अक्सर टेस्ट में आते रहते हैं, ठीक है। पीटीएस के हवाले से जो पीटीएस का जो माइंड सेट है, जो पीटीएस अक्सर टेस्ट हर टेस्ट में जो क्वेश्चन रिपीट करती है जनरल नॉलेज के, पाकिस्तान स्टडी के, इस्लामियात के और इंग्लिश के, ठीक है। तो टोटल जो भी एमसीक्यूज़ है आपके साथ शेयर करेंगे इंशाल्लाह। ये वीडियो है जनरल नॉलेज की और क्लास नंबर वन है। इंशाल्लाह आपको इस चैनल पे SPF का पूरा सिलेबस कवर किया कवर कराया जाएगा, जिसमें आपको बहुत ही फ़ायदा होगा, ठीक है। रिटन टेस्ट प्रिपरेशन के लिए बहुत ही एक अच्छा सा प्लेटफॉर्म है। अगर आप इस यहाँ पे नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसमें सबसे पहला क्वेश्चन है, who translated Holy Quran in Persian, ठीक है। तो जो कुरान मजीद है उसको पर्सियन में किसने ट्रांसलेट किया था? तो शाह वलीउल्लाह ने किया था ट्रांसलेट पर्सियन लैंग्वेज में। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in which country is the volcano mount present, ठीक है। तो वोल्केनो माउंट जो है वो जापान में है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, veto power is not possessed by, तो ये चार कंट्रीज़ है, ये इन फोर कंट्रीज़ में एक ऐसा कंट्री है जो कि वीटो पावर पजेस नहीं करता, बाकी तीन करते हैं, ठीक है। तो वो है वेस्ट जर्मनी। तो वीटो पावर पजेस कौन कौन से कंट्रीज़ करते हैं? यूके, यूएसए, रशिया, ये वीटो पावर पजेस करते हैं। बाकी जो वेस्ट जर्मनी है वो पजेस नहीं करती। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, the SAARC movement was launched for, जो सार्क मूवमेंट मूवमेंट है वो लॉन्च की गई थी किसके लिए? वो रीजनल कोऑपरेशन के लिए लॉन्च की गई थी, ठीक है। तो सार्क का जो फुल फॉर्म है वो है South Asian Association Republic sorry Regional Cooperation, ठीक है। Which bank has give first loan in millions to Pakistan government at the time of independence? आज़ादी के वक्त पाकिस्तान को किसने मिलियंस में लोन दिया था, लाखों में, ठीक है। तो वो बैंक थी एचबीएल बैंक, ठीक है। 72 session of UN United Nation General Assembly held on, तो 72 जो सेशन हुआ था वो 12 सितंबर को हुआ था, 12 सितंबर 25 सितंबर 2017 को हुआ था, ठीक है। 72 session United Nation General Assembly का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, who inaugurated World Teachers Day, ठीक है। तो वर्ल्ड टीचर्स डे जो है वो किस ऑर्गेनाइजेशन ने इनोग्रेट किया था? तो वो यूनेस्को ने किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, World Teachers Day is celebrated on, जो वर्ल्ड टीचर्स डे होता है वो किस डेट पे सेलिब्रेट किया जाता है? तो वो अक्सर फिफ्थ सॉरी अक्सर नहीं मगर फिफ्थ अक्टूबर को ही सेलिब्रेट किया जाता है teachers day.
तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, when was the term UK United Kingdom first used. तो फर्स्ट टाइम जो यूके यूज्ड हुआ था यूनाइटेड किंगडम, जिसे हम इंग्लैंड भी कहते हैं या बरतानिया भी कहते हैं, ठीक है, तो वो 1800 में यूज़ हुआ था। Option number B is correct answer. Next question है हमारा, the oldest university in the world is University of Bologna, ठीक है, ये ओल्डेस्ट यूनिवर्सिटी है पूरे वर्ल्ड की। तो दोस्तों ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ है, आप नोट कर लें, ये इंशाल्लाह पीटीएस में ज़रूर लगेंगे, ठीक है। Next question, UNICEF stand for. UNICEF एक ऑर्गेनाइजेशन है यूएनओ की, जिसका जो एब्रीवेशन है वो है United Nations International Children's Emergency Fund. Next question है, ex state of Amb is famous for natural forest. Next question है, the airline Qantas belongs to which country. ठीक है, आपको एयरलाइंस भी कुछ कंट्रीज़ की कवर करनी है, ठीक है, क्योंकि एयरलाइंस के भी कभी कभार क्वेश्चन आ जाते हैं। तो जो कैंटस है ये एयरलाइन है ऑस्ट्रेलिया की। Next question, which is the highest mountain in the world. इनमें से कौन सा माउंटेन हाईएस्ट माउंटेन है? तो Everest is the highest mountain in the world which is present in the Nepal. Okay, and second largest, I mean second highest is the K two which is present in the Pakistan. Next question, where is Bangladesh located. तो बांग्लादेश कहाँ पे लोकेटेड है? तो ऑप्शन है Africa, East Asia, western western Asia, Southern Asia. तो एब्सोल्युटली साउथर्न एशिया में लोकेटेड है बांग्लादेश। तो अगर यहाँ पे एक क्वेश्चन आ जाए कि वेयर इज़ पाकिस्तान लोकेटेड, तो आपको क्या करना है, क्योंकि पाकिस्तान भी साउथर्न एशिया में ही है, तो आप साउथर्न एशिया ही टिक कर दें, ठीक है। International Day of Non Violence Day observation date second October. First Muslim interpreter of Quran in English is. पहला मुसलमान जो जिसने कुरान मजीद को ट्रांसलेट किया था इंग्लिश में, तो वो है अब्दुल्ला हकीम, इंटरप्रीट किया था। Apollo dash place the copy of the Holy Quran on the moon. तो 15, Apollo 15 place the copy of the Holy Quran on the moon. French Revolution begin in, French Revolution जो हुआ था वो सतारह सेवनटीन हंड्रेड एटी नाइन में हुआ था, ठीक है। In which year New Zealand government granted unqualified right of vote to women. तो वुमेन को वोट देने का हक न्यूजीलैंड ने अट्ठारह सौ 1893 में दिया था। To which country Christopher Columbus did belong? जो क्रिस्टोफर कोलम्बस है वो कहाँ से बिलोंग करते हैं? तो वो इटली से बिलोंग करते थे, ठीक है। क्रिस्टोफर कोलम्बस वो था जिसने अमेरिका को डिस्कवर किया था। ये भी क्वेश्चन आ सकता है, हु डिस्कवर अमेरिका, तो आपको वो सही आंसर है क्रिस्टोफर कोलम्बस, ठीक है। Next question, Boston Tea Party is associated with the dash American independence. Okay, next question, 2018 FIFA World Cup football will be है होस्टेड बाय, तो रशिया, ठीक है। रशिया ने होस्ट किया था 2018 का FIFA world cup, मगर अभी जो हालात चल रहे हैं तो रशिया को निकाल दिया गया है FIFA से। जो भी वहाँ पे स्पोर्ट्स होते हैं, चाहे फुटबॉल के हो या कोई और, क्योंकि रशिया और यूक्रेन की वार हो रही है, तो उसी वजह से अमेरिका वालों ने या यूनाइटेड नेशन वालों ने इनको इस FIFA world cup से फ़िलहाल तो 2022 में बाहर कर दिया गया है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, the name name the new German chancellor, Angela Merkel, Angela Merkel. Tipu Sultan wrote a letter to which government to help him against British army rule in India? Tipu Sultan ने किस को लेटर लिखा था अगेंस्ट द ब्रिटिश आर्मी वो के इन द रूल इंडिया, ठीक है, सॉरी रूल इन इंडिया, तो वो फ्रांस को लिखा था अपने हेल्प करने के लिए, ठीक है। Who is called the father of history? Herodotus को फादर ऑफ हिस्ट्री कहा जाता है। M I five six sorry M I five is the secret agency of dash, तो ये है बरतानिया की। M I five is the secret agency of बरतानिया। तो दोस्तों एम आई सिक्स भी है सीक्रेट एजेंसी, वो भी बरतानिया की ही है, ठीक है। एम एफ आई और M I six are the secret agency of बरतानिया। Next question है, which of the following is tricontinental country? तो पोर्तुगल, पोर्तुगल को ट्रिकॉन्टिनेंटल कंट्री कहा जाता है। Which is the world highest lake? Lake Titicaca, ठीक है। Lake Titicaca is the highest world highest lake. Which city is regarded as a queen of Adriatic Sea? तो वेनिस को कहते हैं the queen of Adriatic Sea. तो दोस्तों ये थे मेन इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज जो कि इंशाल्लाह पीटीएस में SPF Sindh Sindh police sorry special police force में लगेंगे इंशाल्लाह एमसीक्यूज़। ये एमसीक्यूज़ आपको नोट कर लेने हैं। ये थे एमसीक्यूज़ जनरल नॉलेज के। और अब इंशाल्लाह आपको ये साथ जो भी सब्जेक्ट्स होंगे, फॉर एग्जांपल इस्लामियात हो गई, पाकिस्तान स्टडी हो गई, इंग्लिश हो गई और एवरीडे साइंस ही हो गई, ठीक है, और जनरल नॉलेज हो गई, जो भी एमसीक्यूज़ है इंशाल्लाह आपके साथ शेयर किए जाएंगे। इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर आने वाली वीडियो आपको बआसानी मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।